Hi everyone, welcome to my YouTube channel. अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए जिससे लर्निंग के वीडियो आपको मिल सकें। तो बात करेंगे निफ्टी की। तो निफ्टी की कल एक्सपायरी है तो निफ्टी में किस प्रकार से अपन यहाँ पे कामकाज कर सकते हैं। तो ये मैंने यहाँ पे क्या है आवरली का यहाँ पे चार्ट लगा रखा है। आवरली के चार्ट में अगर आप देखोगे तो मार्केट क्या कर रहा है, स्लो स्टडी है, वो ऊपर की साइड के ऊपर की साइड में जाने की कोशिश कर रहा है। मगर आप देखोगे तो रेगुलर मार्केट ने क्या किया है, अपने आप को अपर लेवल पे यहाँ पे होल्ड करके रखा हुआ है। तो क्योंकि अभी हो सकता है कि मार्केट में ये एक ट्रैप जोन हो सकता है, क्योंकि मार्केट में अभी करेक्शन है वो पेंडिंग पड़ा है। तो मार्केट में जो bank nifty है, bank nifty ऑलरेडी काफ़ी मूव नीचे की साइड में कर, कर चुका है और अभी भी bank nifty क्या है, बेरिश ही थोड़ा सा दिख रहा है। तो अभी निफ्टी की बात करें तो निफ्टी है वो bank nifty की अपेक्षा बुलिश जरूर है, मगर यहाँ पे जो मूव है वो यहाँ पे जो जिस प्रकार का मूव मिलना चाहिए वो मूव है वो यहाँ पे नहीं मिल रहा है। टोटली मार्केट दो दिन से क्या है, साइलेंट मार्केट अपन को यहाँ पे देखने को मिल रहा है, यानी साइडवेज मार्केट देखने को मिल रहा है। तो कल जो मेन रेजिस्टेंस होने वाला है निफ्टी के लिए वो रहने वाला है चौबीस हज़ार आठ सौ दस से लेके चौबीस हज़ार आठ सौ तीस। ये क्या है, मेन रेजिस्टेंस होने वाले हैं निफ्टी के लिए। जब तक इस रेजिस्टेंस को अपसाइड की तरफ नहीं निकालता है तब तक मैं क्या है bank nifty सॉरी निफ्टी के अंदर यहाँ पे बुलिश नहीं रहूँगा, क्योंकि अभी भी मुझे थोड़ा सा डाउट ये है कि मार्केट है वो एक बार फिर से यहाँ पे करेक्शन दे, फिर यहाँ पे रेजिस्टेंस को अपना ब्रेकआउट करे। तो अभी मार्केट में मैं कल के लिए एक बार पुट की अपॉर्चुनिटी को फाइंड आउट करूँगा। जब मार्केट अगर मान लो कि बड़ा गैप अप अगर ओपन होता है तो मैं यहाँ पे एक पुट की छोटी सी स्मॉल क्वांटिटी के साथ, स्मॉल एसएल के साथ यहाँ पे एक पुट की ट्राई करूँगा, क्योंकि अगर आप इंट्राडे के अंदर देखोगे तो इंट्राडे के अंदर निफ्टी ने यहाँ पे कुछ भी यहाँ पे किया नहीं है कुछ बड़ा, और स्लो स्टडी यहाँ अपसाइड की तरफ जाके यहाँ पे निफ्टी ने क्या किया है, क्लोज किया है। अगर निफ्टी बड़ा गैप अप अगर रेजिस्टेंस के ऊपर खुलेगा तो फिर मैं यहाँ पे प्राइस एक्शन को देखूंगा, उसके बाद में वेट करूंगा, क्योंकि अगर ऊपर बड़ा गैप अप ओपनिंग करेगा तो फिर मैं नीचे आने का वेट करूंगा, उसके बाद में कोई रेजिस्टेंस टूटता है तो फिर मैं यहाँ पे कॉल की अपॉर्चुनिटी फाइंड आउट करूंगा। अगर मार्केट गलती से अगर चौबीस हज़ार छः सौ पचास के नीचे फिसलेगा तो फिर यहाँ पे एक डाउनफॉल है वो अपन को यहाँ पे देखने को मिल सकता है, क्योंकि अभी जो जो लेवल है निफ्टी के लिए वो क्या है, ये जोन होने वाला है जो चौबीस हज़ार छः सौ पचास का मेन जोन है। जब तक निफ्टी इसके ऊपर रहेगा तब तक यहाँ पे बायर एक्टिव होते हुए नजर आएंगे, क्योंकि अगर आप देखोगे तो जिन्होंने यहाँ पे किसी ने बाय किया है, किसी ने यहाँ पे बाय किया है, किसी ने यहाँ पे बाय किया है, तो ये जब तक एसएल हिट नहीं होंगे तो मार्केट में एक डाउनफॉल है वो यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा। तो कल मैं निफ्टी के अंदर यहाँ पे चौबीस छः सौ पचास पे क्या रहूँगा, बेरिश रहूँगा, और चौबीस आठ आठ सौ तीस पे मैं क्या है बुलिश यहाँ पे रहूँगा। तो इस जोन के अंदर क्या है, ये ट्रैप जोन होने वाला है। तो इस जोन के अंदर मार्केट है वो यहाँ पे बिल्कुल साइडवेज मार्केट रहने वाला है। जो मूव है वो चौबीस छः सौ पचास और चौबीस आठ सौ तीस के अबाउ और चौबीस छः सौ पचास के नीचे ही देखने को मिल सकता है। तो कल मेरा थोड़ा सा निफ्टी के अंदर यहाँ पे मैं थोड़ा सा बेरिश निफ्टी को देख रहा हूँ, क्योंकि निफ्टी में जो मूव होना होता है वो मूव क्या है थोड़ा सा फास्ट होता तो मुझे क्या है यहाँ पे थोड़ा कॉन्फिडेंस आता, मगर ये सेकंड हाफ में यहाँ पे अपसाइड की तरफ निकला है तो मुझे यहाँ पे अपसाइड का बिल्कुल भी कॉन्फिडेंस नहीं है। तो कल के लिए मैं थोड़ा सा निफ्टी को यहाँ पे बेरिश रहूँगा, कॉल की साइड में निफ्टी को कल के लिए इग्नोर रखूंगा, क्योंकि कॉल की साइड में मुझे मोमेंटम है वो थोड़ा सा कम पॉसिबल यहाँ पे दिख रहा है। अब बात कर लेते हैं bank nifty की कि bank nifty में आज एक्सपायरी कैसी रही और कल किस प्रकार से यहाँ पे कामकाज कर सकते हैं। तो bank nifty सबसे मेन इंपॉर्टेंट है कि bank nifty जब तक पचास हज़ार सॉरी पचास हज़ार पचास हज़ार दो सौ नब्बे के नीचे क्लोज करने में कामयाब नहीं होगा तब तक यहाँ पे बायर एक्टिव होते हुए नजर आएंगे। तो अगर आप देखोगे कि निफ्टी है वो यहाँ पे फ्लैट सा ओपन, थोड़ा सा गैप डाउन ओपन होता है। गैप डाउन होने के बाद में भी अगर आप देखोगे तो यहाँ पे जो मूव है, अगर देख, जो बायर एक्टिव है वो यहाँ पे है, इस जोन पे है, यानी जो दो सौ नब्बे का जो लेवल है, पचास हज़ार दो सौ नब्बे का जो लेवल है, इस पे क्या है बायर एक्टिव है अभी। तो ये जब तक ये एसएल हिट नहीं होगा बायरों का तब तक निफ्टी है, bank nifty है, उसमें क्या है डाउनफॉल है वो नहीं देखने को मिलेगा। जब भी bank nifty इस लेवल पे आएगा तो यहाँ पे फिर से बायर एक्टिव होते हुए नजर आएंगे और तो फिर से bank nifty को क्या अपसाइड की तरफ लेके जाएंगे। तो अभी bank nifty के पास ऊपर का जो लेवल है वो है इक्यावन हज़ार पचपन का और नीचे की साइड में जो लेवल है वो है पचास हज़ार दो सौ नब्बे का। तो ये मेन लेवल है। तो bank nifty इस वीक में क्या कर सकता है, इसी जोन के अंदर यहाँ पे ट्रेड कर सकता है, क्योंकि bank nifty जब तक नीचे की साइड में नहीं आएगा तब तक ये कोई खास मूवमेंट है वो यहाँ पे नजर नहीं आएगा। जब अपसाइड की तरफ इस रेंज को अपसाइड की तरफ नहीं निकालेगा तब तक एक अपसाइड डाउन मूव है वो यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि ये जोन है, ये सेलर जोन है और ये बायर जोन है। तो जब भी मार्केट नीचे की साइड में आएगा तो यहाँ पे बायर एक्टिव होते हुए नजर आएंगे और अपसाइड की तरफ जाएगा तो यहाँ पे इस जोन पे क्या है इक्यावन हज़ार के समथिंग यहाँ पे सेलर एक्टिव होते हुए नजर आएंगे। तो अभी कल के लिए निफ्टी में, bank nifty में मैं कोई बड़ा टारगेट यहाँ पे नहीं लेके चल रहा हूँ। कल अगर आप ऑप्शन सेलर हो तो यहाँ पे मार्केट bank nifty को कल के लिए आप इग्नोर कर सकते हो, क्योंकि bank nifty कल हो सकता है इसी जोन के अंदर यहाँ पे ट्रेड करे। अगर अपन यहाँ पे एक बार वनडे का चार्ट अगर मैं आपको दिखाऊं तो वनडे के चार्ट में अगर आप देखोगे तो यहाँ पे नो मोमेंटम है वो यहाँ पे दिख रहा है। bank nifty क्या कर रहा है, एक रेंज के अंदर यहाँ पे कंसोलिडेट है वो यहाँ पे कर रहा है। तो यहाँ पे जो अपसाइड का मूव और डाउन साइड का मूव है वो इसी रेंज के टूटने के बाद में ही यहाँ पे देखने को मिल सकता है। क्योंकि अगर आप अपसाइड की लेवल की बात करें अपन तो bank nifty के पास में अभी ये जो जोन बना हुआ है वो क्लियरली अपन यहाँ पे देख लेते हैं। अगर कॉल की साइड में अगर अपन छोटा सा ट्रेड bank nifty की तरफ लेना चाहेंगे तो अगर bank nifty पचास हज़ार सात सौ पचपन को अगर अपसाइड की तरफ निकालेगा तो यहाँ पे इक्यावन हज़ार के टारगेट के लिए आप एक कॉल की पोजीशन में बैठ सकते हो। और जो पुट की पोजीशन है वो पचास हज़ार दो सौ नब्बे के नीचे ही यहाँ पे अपन देख सकते हैं। अदरवाइज पुट को अपन यहाँ पे क्या है इग्नोर रखेंगे, क्योंकि bank nifty है अभी भी कोई मूव है bank nifty में वो दिख नहीं रहा है बिल्कुल भी। तो जब ये रेंज ब्रेकआउट होगी तो bank nifty में एक अच्छा खासा मूव है वो यहाँ पे देखने को मिल सकता है। क्योंकि अगर आप देखोगे तो अभी भी bank nifty के पास में क्या है, ये एक जो ट्रेड लाइन है वो ये एक फॉर्म हो रही है। जब तक इस ट्रेड लाइन का ब्रेकआउट अगर अपसाइड की तरफ नहीं आएगा तब तक bank nifty में क्या है सेलर एक्टिव होते हुए नजर आएंगे। तो इस जो मेन ट्रेड लाइन है इस ट्रेड लाइन पे आप नज़र बना के रखिए। तो इस ट्रेड लाइन का जब भी टूटेगी तो यहाँ से एक अपसाइड का मूव है वो यहाँ पे अपन को bank nifty में देखने को मिल सकता है। तो ये एनालिसिस आपको कैसा लगा, अगर अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।